मित्रों, आज हम लोग पढ़ेंगे सैन्य सैन्य विचार तथा स्ट्रैटेजिक योगदान, यानी कौटिल्य का सैनिक विचार तथा स्ट्रैटेजिक क्षेत्र में योगदान। ठीक है, चलिए इसमें पहले इन्होंने लिखा है सेनांग तथा सैन्य संगठन, यानी सेना के कितने अंग होते थे और संगठन किस प्रकार का होता था। चलिए, सेना के जो प्रमुख लड़ाकू अंग होते थे वो चतुरंग बल पे आधारित होते थे। चतुरंग बल का मतलब होता है चार प्रकार के। विषय मित्रों जो हम लोग पढ़ रहे हैं इसको आप लोग सेकेंड सेमेस्टर में भी पढ़ चुके होंगे। कौटिल्य का युद्ध दर्शन उसमें भी एक चैप्टर था, ठीक है, मौर्य मौर्यकालीन युद्ध कला या कौटिल्य का युद्ध दर्शन, उसमें भी आप लोग पढ़ चुके हैं। आज हम लोग वही चीजें स्ट्रैटेजिक विचारक वाले पेपर में हम लोग पढ़ रहे हैं, ठीक है। चलिए, सेना के जो प्रमुख लड़ाकू अंग थे वो चार प्रकार के थे, रथ सेना, गज सेना, घुड़सवार सेना, पैदल सेना, यानी सीधे कह सकते हैं रथ, हाथी, घोड़े, पैदल, ठीक। तो ये चार बल हो गए। जो चतुरंग बल, जिसे चतुरंग बल कहा जाता है, वैसे महाकाव्य काल में भी जो है चतुरंग बल ही विद्यमान था। महाभारत और रामायण भी आप लोगों ने देखा होगा, तो वही चतुरंग बल लगातार जो है चल रहा था इस समय भी, कौटिल्य के काल में भी। और इसके अतिरिक्त जो है चार अन्य प्रकार के बल थे जो सहायक बल कहे जाते हैं। नौबल यानी नौसेना, जिससे बड़ी बड़ी नौकाएँ होती थी, आज की तरह नेवी तो नहीं होती थी, लेकिन बड़ी बड़ी नौकाएँ होती थी जो खास करके बड़ी बड़ी सेनाओं को नौकाओं में बैठाकर नदियों को पार कराने के लिए प्रयोग किए जाते थे, या नौ इधर से उधर जो आने जाने के लिए प्रयोग होते थे। कभी-कभी जो है नौसैनिक नौकाओं पर बैठकर धनुष बाण का भी प्रयोग करते थे, जैसा कि खास करके सिकंदर के समय में देखने को मिला है, ठीक है। दूसरा है बिफ्ट बल। बिफ्ट बल का मतलब होता है सैन्य संभार ढोने वाला बल, आपूर्ति, एक प्रकार से इसको आपूर्ति बल भी कहा जाता है, अर्थात सेनाओं को उनकी जरूरत की चीजें युद्ध भूमि तक पहुँचाने वाला बल। तीसरा है देशिक बल। देशिक बल का मतलब क्या होता है? मार्गदर्शन एवं यातायात की व्यवस्था करने वाला बल। अगला है चर बल। चर बल का मतलब होता है गुप्तचर विभाग, ठीक है। चर बल का मतलब होता है गुप्तचर बल। कौटिल्य ने अष्टांग बलों में चार लड़ाकू और चार सहायक बलों का वर्णन किया है। मित्रों, इसमें लड़ाकू बल तो युद्ध करते थे, लेकिन जो सहायक बल है वो सिर्फ एक प्रकार से देखा जाए तो युद्ध में योगदान करते थे, यानी बिना सहायक बलों के, जैसे मान के चलिए लड़ाकू बल जो होता है एक प्रकार से मान चलिए जैसे आज के समय में संचार रेखाएँ होती हैं, यानी एक तरफ हमारे लड़ाकू जो जवान होते हैं वो बॉर्डर पर लड़ते हैं और उनके पास जो सप्लाई देने वाली व्यवस्था होती है, उनके लिए भोजन, हथियार, गोला बारूद की जो सप्लाई देते हैं, खास करके उसे संचार रेखा के द्वारा, लाइन ऑफ ऑपरेशन जिसे कहा जाता है। तो यार लाइन ऑफ ऑपरेशन जिसे कहते हैं। मित्रों, एक प्रकार से आप यूँ समझ लीजिए कि जो सहायक बल होते थे बिल्कुल उसी प्रकार होते थे जैसे जो है लड़ाकू बल, लड़ाकू बलों को सहयोग देने वाला बल। आज के समय में युद्ध बॉर्डर पे होता है, उसके अतिरिक्त सहायक बलों में तो बहुत सारी चीज़ें होती है। मान के चलिए कि आज का युद्ध जो है इतना विस्तृत हो चुका है कि लगभग राष्ट्र का प्रत्येक व्यक्ति युद्ध का अंग बन जाता है। ठीक है, प्रत्येक व्यक्ति, क्योंकि हर प्रकार का व्यक्ति चाहे जिस वर्ग में हो, चाहे जो करता हो, आज के युद्धों में सबका योगदान आवश्यक होता है। भाई आज के योगदान में जैसे, क्योंकि आज का युद्ध व्यवस्था टेक्निकल है, टेक्नोलॉजी है, ठीक है, और टेक्निकल युद्धों में सबका योगदान लगभग निश्चित होता है। कोई धन से करता है, कोई बुद्धि से करता है, कोई डायरेक्ट हाथ पांव से किसी रूप में योगदान देता है। ठीक है, चलिए अगला, मौर्य काल में रथों की तुलना में घुड़सवार एवं गज सेना का महत्व अधिक था। ठीक है, अब देखते हैं आगे प्रत्येक सेना के अलग-अलग कार्य। मित्रों इसमें देखेंगे आप लोग जो है कि झेलम के संग्राम में, वैसे पहले जो है हम लोग पढ़ेंगे रथ सेना के कार्य। ठीक है, रथ सेना के कार्य में, तो वैसे रथ सेना के बारे में आप जानते ही हैं रथ सेना क्या है, जो महाकाव्य काल में प्रमुख भूमिका होती थी। लेकिन इधर जो है चूंकि विदेशियों के आक्रमण होने शुरू हो गए थे तो रथों का महत्व जो है थोड़ा सा कम होना शुरू हो गया था। ठीक है, क्योंकि रथों में अब विदेशी आक्रमण होने लगे थे तो लगभग वहाँ भारत में जहाँ रामायण और महाभारत में जहाँ एक प्रकार से धर्मयुद्ध की प्रधानता होती थी, वहीं पर जब विदेशी आक्रमण होने शुरू हो गए सिकंदर जैसे राजाओं का, तो वहाँ पर युद्ध की स्थिति ही बदल गई। युद्ध में केवल धर्म का पालन नहीं बल्कि युद्ध येन केन प्रकारेण विजय प्राप्त करने तक ही सीमित हो गया। अब युद्ध में खास करके छल बल कपट धोखे का प्रयोग होने लगा और ये रथ सेना जो थी ये खास करके इसको आने जाने के लिए चौड़े रोड की ज़रूरत होती थी। और रथ सेना की स्थिति ये होती थी कि ये जो है केवल समतल और जो है क्या बोलते हैं प्लेन भूमि, समतल और ठोस भूमि कर ही कार्य कर सकते थे। पता लगा पानी बरस गया, कीचड़ हो गया तो वहाँ रथ सेना नाकाम हो जाती थी, जैसा झेलम के संग्राम में हुआ था। ठीक है, हालाँकि आप लोग देखे होंगे रथ सेना रथ के द्वारा ही जो है, अगर कर्ण के रथ का पहिया धंसा नहीं होता तो संभवतः कर्ण की मृत्यु काफी समय तक टाली जा सकती थी। हम ये नहीं कहेंगे कि मृत्यु नहीं होती, लेकिन कुछ समय तक टाली जा सकती थी। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। झेलम के संग्राम तीन सौ छब्बीस ईसा पूर्व में रथों की असफलता एवं रथों के विश्वासघात के कारण आचार्य कौटिल्य ने रथों पर विश्वास कम कर दिया। अब रथों पर पूर्ण निर्भरता को समाप्त करते हुए रथ सेना को निम्न विशेष कार्यों में प्रयोग किया गया।
उनके रथ सेना के कार्य क्या क्या होते थे देख सकते हैं। अपनी सेना की रक्षा करना, शत्रु की चतुरंगिणी सेना के मार्ग में रुकावट डालना, युद्ध भूमि में शत्रु सैनिकों को पकड़ना, अपने गिरफ्तार योद्धाओं को छुड़ाना, अपनी बिखरी सेना को एकत्र करना, शत्रु को छिन्न भिन्न करके बिखेरना, अपने भयंकर आवाज के द्वारा शत्रु को भयभीत करना अर्थात मनोबल को गिराना। मित्रों एक बार हम आपसे फिर कहेंगे कि इसको हम लोग सेकेंड सेमेस्टर में पढ़ चुके हैं और कुछ चीजें इसमें ऐसी भी हैं जो कि हम फर्स्ट सेमेस्टर में भी पढ़ चुके हैं, इसलिए आप लोग कभी परेशान मत होना। वही चीज अगर आप लोग दोहरा लेंगे तब भी ये चैप्टर आपका कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, रथों के प्रकार। मित्रों इसमें देख सकते हैं रथों के प्रकार कितने होते थे। देखिए कौटिल्य ने मुख्य रूप से छह प्रकार के रथों का वर्णन किया है। पहला नंबर देवरथ, पुष्परथ, प्रयाणिक। ये जो तीन प्रकार के रथ होते थे इन रथों को सुंदर बनाया जाता था जो कि शादी विवाह यात्रा एवं शुभ कार्यों में प्रयोग किए जाते थे। ठीक है, और तीसरे जो प्रकार हैं चौथे पांचवें छठवें जो है सांग्रामिक, पुरपुराभियानिक, वै वैनयिक या वनयिक कह सकते हैं हम इसको। ये जो तीन प्रकार के रथ हैं चार पाँच छः, इन रथों को मजबूत और भारी बनाया जाता था। इनका प्रयोग लड़ाई के मैदान में किया जाता था, अर्थात इनको लोहे का बनाया जाता था और उन सब में लकड़ी की मात्रा ज़्यादा रहती होगी क्योंकि उन सबको देखने में अच्छा लगना था। एक दो और तीन, इन तीनों को चार पाँच छः को मजबूत चाहिए था क्योंकि रथों लड़ाई में रथ तो ज़्यादा टूटते हैं। ठीक है, चलिए अगला है पैदल सेना के कार्य। मौर्य काल में साम्राज्य विस्तार के कारण बड़े साम्राज्य की रक्षा एवं देखरेख के लिए गतिशील सेना की आवश्यकता थी। अब पैदल सेना में गति कम होने के कारण साम्राज्य की सुरक्षा एवं शीघ्र कार्यवाही हेतु यह सेना उपयुक्त नहीं थी। अर्थात दूर आक्रमण करना है तो पैदल सेना उपयुक्त नहीं थी, तेजी से कार्रवाई करना है तब भी उपयुक्त नहीं थी। इसे निम्न कार्यों में प्रयोग किया गया। विजित प्रदेशों पर आधिपत्य स्थापित करना, विजय को सुदृढ़ बनाना, अर्थात जहां पर विजय मिली हो उन क्षेत्रों पर जब पैदल सेना जाके जब अपने अड्डे को जमा लेगी, अधिकार कर लेगी, तो समझ लीजिए हमारी विजय मिल चुकी है। राजा के प्रभाव एवं दृढ़ता को बनाए रखना, उन स्थानों पर प्रयोग किया जा सकता था पैदल सेना का जहां पर घुड़सवार सेना कार्य करने में अक्षम होती थी, और सभी प्रकार के भूमि एवं मौसम में पैदल सेना का प्रयोग किया जा सकता था, किया जा सकता है, अर्थात ऑलराउंडर थी ये भी, हर प्रकार की भूमि पर इनका प्रयोग हो सकता था। अगला है घुड़सवार सेना के कार्य। विस्तृत साम्राज्य की रक्षा देखरेख एवं साम्राज्य विस्तार के लिए एक ऐसी गतिशील सेना की आवश्यकता थी जो कि हर प्रकार की बनावटों पर युद्ध एवं साम्राज्य की सुरक्षा कर सके, जो कि घुड़सवार सेना के द्वारा ही संभव था। घुड़सवार सेना को निम्न कार्य दिया गया था। शिविरों के निर्माण एवं उचित शिविरों के निर्माण हेतु उचित भूमि दौड़ना, अर्थात शिविर को कहाँ निर्माण करना है, आगे बढ़कर घुड़सवार सेना इसके लिए जो है उचित भूमि ढूंढ लेते थे, बाकी पैदल सेना अपनी यात्रा पे लगी रहती थी।
विषम स्थानों को पार करना, नदियों को पार करने के लिए घुड़सवार तो अपने आप जो है घोड़ों को नदी में कूदा कर पार हो जाते थे, इनको नौकाओं की भी जरूरत नहीं थी, ठीक है। और ये ककरीली पथरीली भूमि पर भी पार होते चले जाते थे। कंकड़ पत्थर भाई घोड़ों को विशेष प्रभाव नहीं पड़ता था, घोड़ों के पैरों में नाल वगैरह लगी होती है, ठीक है। अगला है युद्ध सामग्री को शीघ्रता से युद्ध भूमि में पहुंचाना, अपनी सेना की रक्षा करना, शत्रु की भागती सेना का पीछा करना, शत्रु के कोफ को छीनना। कोफ का मतलब होता है मित्रों खजाना, राजकोष जिसे हम लोग कहते हैं। प्रत्येक प्रकार की भूमि में युद्ध लड़ने की इनके पास क्षमता होती है, अर्थात घुड़सवार सेना ऐसी होती है, गतिशील भी होती है, यानी तेजी से भी आक्रमण कर सकती है। बाकी चाहे पानी में लड़ना हो, चाहे कीचड़ में लड़ना हो, चाहे पहाड़ियों पे लड़ना हो, चाहे ऊंची नीची भूमि पे लड़ना हो, चाहे खेतों में लड़ना हो, चाहे खलिहानों में लड़ना हो, चाहे डांड मेड़ के रास्ते में लड़ना हो, ठीक है, चाहे नदियों में लड़ना हो, चाहे नहरों में लड़ना हो, कुछ भी हो, घुड़सवार सेना एक ऐसी सेना होती थी जो कि हर प्रकार की भूमि में कार्य करने में सक्षम होती थी, केवल गुफाओं को छोड़कर। हो सकता है अगर सकरे स्थान होते थे तो वहां पर घुड़सवार सेना जो है हो सकता है थोड़ी सी जाने में उनको दिक्कत हो, लेकिन लड़ाई के मैदान में हर प्रकार की भूमि पर कार्य करने में सक्षम होती थी, ठीक है। और गतिशील आक्रमण भी कर सकती थी, इनकी गति ज्यादा होती थी, ठीक है। अगला है गज सेना के कार्य। गज का मतलब होता है मित्रों हाथियों की सेना। देख सकते हैं गज सेना की युद्ध में भूमिका बहुत अधिक विश्वसनीय नहीं होती थी, क्योंकि कभी-कभी ये डायरेक्ट जो है जब इनकी आंखों में सूंडों में जब तीर लगते थे तो ये लौट कर अपनी ही सेना को कुचलना प्रारंभ कर देती थी। मित्रों इससे आप सभी लोग परिचित हैं, खास करके ये झेलम के संग्राम में भी ऐसा हुआ था। नहीं तो आप देखेंगे ये मध्यकालीन भारत में बाबर ने जब इब्राहिम लोदी को पराजित किया था तो यही कार्य इब्राहिम लोदी के हाथियों ने भी किया था। तोपों की आवाज़ और तोपों की मार से हाथियों ने अपनी ही सेना को कुचलने का कार्य किया था, और यही कार्य राणा सांगा की सेना ने भी किया था, हाथियों की सेना। इसलिए हाथियों को बहुत अधिक विश्वसनीय नहीं कहा जाता था। विश्वसनीय कैसे हो, क्योंकि ये तो भाई जानवर हैं, मनुष्य तो है नहीं। भाई जहां चोट लगी, आंख अगर आंखों में लगा तो आंख बंद करके भाग जाते हैं, आंख बंद करके पीछे की ओर भागना शुरू किया, पीछे कौन कचरा जा रहा है, इनको कोई चिंता ही नहीं, क्या ध्यान देंगे ये जानवर, ठीक है। चलिए, हालांकि बहुत विश्वसनीय नहीं होती थी, लेकिन फिर भी झेलम के युद्ध में गज सेना ने अपनी ही सेना को कुचलने का कार्य किया। फिर भी गज सेना का प्रयोग मध्यकाल तक होता रहा। कौटिल्य ने भी गज सेना को प्रशिक्षण देकर युद्ध एवं कुछ अन्य कार्यों में प्रयोग किया, जो कि इस प्रकार हैं। अपनी सेना के आगे चलना एवं अपनी सेना की रक्षा करना, नए मार्ग, जल मार्ग एवं निवास निवास स्थान बनाना। कहने का मतलब वही है, अगर झाड़ियों के बीच में हाथियों को दौड़ा दिया जाता था तो झाड़ियां वगैरह टूट फूट जाती थी, तो उसी के ऊपर शिविरों का निर्माण कर दिया जाता था, ठीक है।
शत्रु को पीछे हटाना, नदियों को पार कराना, शत्रु सेना के आक्रमण के समय पत्र पंक्तिबद्ध पंक्ति बांधकर खड़े हो जाना, घने जंगल में घुसकर मार्ग बनाना, आग बुझाना, शत्रु सेना को कुचलना, शत्रु सेना को तितर बितर करना एवं कुचलना, शत्रु के ऊंचे द्वारों एवं अट्टारियों को तोड़ना, शत्रु कोफ को लाद कर ले आना ले जाना। ठीक है, तो मित्रों ये हो गए चारों सेनाओं के अलग अलग कार्य। तो उम्मीद करता हूं आपको ये चैप्टर समझ में जरूर आया होगा। नहीं समझ में आएगा तो आप लोग कमेंट करिएगा, समझाने का प्रयास आपको करेंगे मित्रों। बस लाइक सब्सक्राइब का आप लोग विशेष ध्यान दीजिएगा, हालांकि मर्जी आपकी ही चलेगी वहाँ पे। ठीक है, पढ़िए लिखिए, मस्त रहिए, खुश रहिए।